पूरो मंत्री गोवेन सिंग का बड़ा बयान आया है सीम के दिल्ली दोरे पर उन्होंने कहा कि जहां पर उनके पेर पड़ेंगे भंटा धारी होगा सिंधिया हमेशा अपने दबाओं में रखना चाहते हैं सरकार को सिंधिया समर्था को को राजयस्वव के विभाग ना दिय सकते हैं जे जरूर है कि मेरे को बनाया गया है किस सिल्स्ले Craven संक्ठों के बार में चल्चा करेंगे चुनाव आने बाले उसके संबद में बिभी बाहर दो रखकती है और रही हैं सबस्क्रा बरसों से चला है हमनी सरकार का भी नहीं देखा कितनी हुई है लेकिन जब भी कोई भी सरकार चाहे बाजापा की रही हो चाहे कांग्रेस की रही हो इनका खेल चलता है ये परवार दोनों दलों में मिला रहता है कुछ चले जाते हैं बाजापा में कुछ कांग्रेस में और दोनों मिलके सास की जमीनों का संपंतियों का लूट करती रहे हैं का मैं गोविन सिंग पर कोई आरूप नहीं लगाना चाहता कि गोविन सिंग की इतनी जादा सिंदिया के सामने कुछ चलती हैं तो बबाग मांगा अपने अधकारी कलेक्टर लेंड रिकार्ड सब अपने बैठाल के यहरा फिरी की है प्रमाड गवारियों के लिखे दस्ता ब कवालियर स्यूपरी और उज्जियन में जो सास की जमीनों के सिंदिया खांदान के आजादी के बाद जो टांसपर की गई हैं उनके लिए आयोग बैठा लें ताकि दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा और अगर मैं इसमें मेरी बात गलत निकलती है तो मेरे भी मु सब्सक्राइब होती है प्रजात अंत्र की गला घौट कर जिन लोगों को महत तो में मामंडित किया जाता है तो यह सी दुद्धा होती है यह सी दुद्धा चलती है वह चलेगी विखास पूरी तरह इसे रुख जागा विखास जब उनको जूतम पह जाली सब्समें मिलेगा आपस में तब तो बिकास की बात करेंगे इतना समय कांग है इसको यह साप कर ए हैं बांदने की तागा है तो बहीं बांद सकता है किसानों पर लगाए गया थे आपकी तो पर नहीं सब्सक्राइब कर लिये थे लेकिन फिर अब जी शेश वची तो में रस्क कर लिए हैं कांग्रेस पार्टी ने चुना कि समय बचन पत्त में जो बाइदा किया था उसमें पर किसानों पर ला दे गए बाद्य मख़ा लेने का नगना लिया था गुषणा की ती और कि यह हैं काफी भारी तादाद में किसानों पर लगे वी जो कांग्रेस के कारकान तो अब असत पीये गए गाए तो कारकालम बांद को बापिस किया रहा है सबद्सक्राइज जहां तो उनने की जो सोच है कि सभी विभाग और मुखवंत्री और मंत्री उनके दबाव में काम करें उनके आदेश का पालन करें यह उनका सामनती सुभाव है। अभी मैं हालंग मेरे को सलाय देने की आपसक्तिने में बख्षम हूँ लेकिन प्रदेश की साड़े साथ जरूर जनता की ओर से उनके हित्में मैं मुक्वंती सिवराज सिंग से अन्रोद करना चाहता हूँ कि सिंधिया समर्थों को राजस के ब्रवाग न दिया जाए क्योंकि राजस ब्रवाग जब जब सिंधिया के लोगों पर आया है और सिंधिया का प्रवाव छेत राजस ब्रवाग के अधकारियों को लेंड डिकार्ड वगरा में अपने कमिस्टर बैठा ले हैं तब तब सास क जमीनों पर हड़पने का काम सिंदिया जी के द्वारा इनके परवार के द्वारा किया गया है अभी भी कि गवालियर में जो मर्जर एग्रिमेंट हुआ था सिंदिया इस्ट्रेट के राजप्रोख जिया जी राव सिंदिया के समख्ष जो भारत सरकार मदबले सरकार का एग्रिमेंट हुआ था उस एग्रिमेंट में जो सास की जमीने अलग कर दी गई थी यह सास की होंगी और उसके बाद संदिया जी की त्या की गई थी वह एग्रिमेंट में गजट नोटी फिकरन के माद्म से लखे दस्ता भेज हैं परन्थु उसके बाद भी सिंदिया जी द्वारा अपने अद्खारियों को और अपने वबाग अपने दवाम हैं अपने को लगा कि करोनों जिकी रुपएज की जमीन है उज्जेन की स्विपरी की और गवाली अर्की सिंदिया खांदान ने सिंदिया ने अपने नामों के लिए अपने ट्रॉस्टों के लिए अपने नाम करा ली है हमारी सिब्राज सिंगी से मांग है हालंक मुझे अर्कार नहीं है सला है कि आप राजस भाग को छोड़कर चाहे कुछ दें लेकि इससे ज़रा बचाओ करें अनता पूरी प्रदेश की सास की गरीब जनता की संपती जो जनित के काम होने बाले हैं करकम के लिए जमीने त्याक ही गए थी वो जब सिंधिया जी दोरह रप ली जाएंगी आज भी नयाले में तमाम प्रिकलाद कवाली और उच्छे नयाले में जमीन घरपने के सिंधिया जी के ख़लाब चल रहे हैं और इसके अलावा को से दूर रखा जाए क्योंकि अभी कई मामलों में सास के अद्वक्ता भी और एड़ुकेट साय एड़ीसन एड़ुकेट जनरल अपने बनवाते हैं ताकि वो सिंदिया के पक्ष में फैसला करवाते हैं मैं सबसे बड़े आश्चा की बात मैं आपको पता देना चाहता हूं को कि गबान येर में सिरी सुसील मोधी जी एड़ुकेट जनरल है उन्होंने नियाले में लिखे दिया था कमनाज जी मुखवंदी की सरकार के रहते के हम 12 प्रकड़ों में सरकार के खलाब सास की अद्वक्ता 12 सिंदिया जी के हम سरकार की पेरवी नहीं करूंगा सब बारा मामले हमारे जोता है सिंदिया जी से जमीने उसे सम्झदी गें इस प्रकार का डबाव सिंदिया जी अलती है और अभी लगातार दबाव बनाकर विबागों के बितना में मैं नहीं समझता है कि सिब्लाद सिंग जी इतिनी ज्रदी सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें